हाय एवरीवन, आज मैं आप लोगों को डोमिनोज जैसा Zingy Parcel बनाना बताऊंगी, वो भी हेल्दी तरीके से। अमेजिंग टेस्ट है, सबको बहुत पसंद आने वाला है। छोटे बच्चे से लेकर बड़े तक एकदम दीवाने हो जाएंगे इसके। तो चलिए बिना देर किए हुए स्टार्ट करते हैं। एक कोई भी आप बर्तन ले लें जिसमें ढक्कन लगता हो और उसमें थोड़ा सा गुनगुना पानी डालें। गुनगुना पानी बहुत ज़्यादा गर्म नहीं, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं। तो ये पानी डालकर एक चम्मच मैं यहाँ पर चीनी डाल रही हूँ। एक चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा ईस्ट डालें। इस ईस्ट जो है ना, कहीं भी ग्रॉसरी दुकान में आपको मिल जाएगा, ऑनलाइन तो मिलता ही है। तो आप अच्छी क्वालिटी का ईस्ट लें ताकि recipe भी अच्छा अच्छा बने। अच्छे से उसको मिक्स कर देना है। मिक्स करने के बाद आप उसके ढक्कन को लगा दें, 10 मिनट के लिए उसको छोड़ दें। 10 मिनट में वो एक्टिवेट हो जाएगा। तब तक एक मिक्सिंग बाउल लें। दो कप से थोड़ा सा कम मैं यहाँ पे गेहूं का आटा रख डालूंगी, क्योंकि गेहूं के आटा हमारे बॉडी के लिए अच्छा होता है। रोज़ रोटी खाते हैं हम लोग, तो उसी का आज मैं ये पिज़्ज़ा पार्सल बनाऊंगी। उसमें अगर अगर थोड़ा सा तीखापन चाहिए तो चिल्ली फ्लेक्स डालें, क्रश किया हुआ काली मिर्च पाउडर डालें, थोड़ा सा उसमें नमक डालें ताकि अच्छे से वो टेस्टी बने। अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा बटर डाल रही हूँ। बटर आप यहाँ पर मेल्ट करके भी डाल सकते हैं और मैं काट के डाल रही हूँ क्योंकि रूम टेम्परेचर में बटर ऐसे ही गलने लगता है। तो उसको धीरे धीरे उसमें मिक्स करना है और अच्छे से उसको दबाकर जैसे मोयम करते हैं ना, उस तरह से आप मिक्स कर लें। यहाँ पर आप तेल भी डाल सकते हैं, मगर मैं सजेस्ट करूँगी कि आप जो भी ये पिज़्ज़ा बर्गर जो भी ऐसे चीज़ होते हैं वो बटर में काफ़ी अच्छा टेस्ट लेकर आता है, तो बटर डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, नहीं तो आप तेल भी डाल सकते हैं। यहाँ पर एक और सीक्रेट मैं बताऊंगी, क्योंकि आटा से बन रहा है तो थोड़ा सा आप एक चम्मच मिल्क पाउडर ज़रूर डालें। ये देखिए यहाँ पर कितना अच्छा ईस्ट एक्टिवेट हो गया है। तो इस तरह से फॉर्म में जब आप वो आ जाए तभी आप आटा में डालें, और ताकि उसका बेस जो पिज़्ज़ा का है ना, वही तो सबसे मेन होता है। अगर आपका बेस सही बन रहा है तो आपका पिज़्ज़ा ऐसे ही सबको बहुत फैमिली मतलब कि सबको पसंद आएगा। तो आप उसको धीरे धीरे उसमें डाल दें और डालने के बाद उसको अच्छे से हाथ से मिक्स करते रहें। मिक्स करना है जैसे आटा जैसे गूंदते हैं ना पूड़ी का, बहुत ज़्यादा कड़ा नहीं, बहुत ज़्यादा नरम नहीं, एकदम मीडियम साइज़ का अच्छे से मिक्स करें। डो जितना अच्छा बनेगा आपका पिज़्ज़ा बेस उतना ही अच्छा बनेगा। तो इस तरह से हमें मिक्स कर लेना है पानी को डालते हुए। पानी रूम टेम्परेचर पे डालें या हल्का सा गुनगुना है तो वो भी डाल सकते हैं। और पूरा एकदम फर्मेंट हो जाएगा आटा। डेढ़ घंटा रखें रूम टेम्परेचर। अगर आप कोल्ड जगह पे हैं तो थोड़ा सा टाइम और बढ़ा लें, और अगर गर्म वेदर में हैं आप तो डेढ़ घंटा में हो जाएगा ये। तो तेल उसमें नीचे लगाएँ, कोई भी एयर टाइट डब्बा ले लें, चाहे वो कुकर हो, कैसरोल हो जिसमें हवा ना जाए, या एयर टाइट डब्बा हो, तो उसमें डालकर आपको डेढ़ घंटा दो घंटा छोड़ देना है। मैं दिखाऊंगी कि कैसा आपका फर्मेंट हो जाएगा, तब आप उसमें बनाएंगे। तो डेढ़ घंटा के बाद मैं दिखाऊंगी, तब तक इसे तेल ऊपर से लगाते हुए इसको एकदम ढक्कन से पैक कर दूंगी और उसके बाद आप इसको एकदम छोड़ दें। कुछ यहाँ पर मैं सब्जी का तैयारी कर ली हूँ, जैसे ये 200 ग्राम पनीर है और चार पाँच लहसुन का कली छोटे छोटे टुकड़ों में काट लें और कुछ हरी सब्जी जो आपको पसंद है, कैप्सिकम, हरी मिर्च तीखा खाना चाहते हैं उस हिसाब से हरी मिर्च डालें। और छोटे बच्चों के लिए बना रहे हैं तो अपने मतलब कि हल्का फुल्का ही मिर्ची डालें। कॉर्न भी डाल सकते हैं, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। एक फ्राई पैन लें, थोड़ा सा बटर डालें, क्योंकि ये सब recipe बटर में ही बहुत अच्छा बनता है। अगर बटर पसंद नहीं है तो तेल में भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो हल्का सा आप लहसुन को ब्राउन होने दें, जलाना किसी को नहीं है, हल्का हल्का ब्राउन हो जाए टर्न करें, फिर हरी मिर्च डाल दें। हरी मिर्च को ज़्यादा नहीं भूनना है, हल्का सा टर्न करना है। फिर आप उसमें प्याज डाल दें। एक मैं छोटा सा प्याज काट के रखी हूँ, प्याज उसमें डाल दें और उसको भी हल्का हल्का ब्राउन होने तक अच्छे से भून लें। और हेल्दी तरीके से बन रहा है तो भाई डोमिनोज का कंपेयर कर रहे हैं तो अच्छा सा बेस तो बनना ही चाहिए और अंदर फीलिंग भी अच्छा बनना चाहिए। तो आप उसी तरह से कॉर्न को भी अच्छे से फ्राई करें, क्योंकि कॉर्न फ्रोज़न है तो थोड़ा सा वो अच्छे से क्रिस्पी हो जाए, उसके अंदर नमक चला जाए। और मैं थोड़ा सा तीखा बना रही हूँ तो मिर्ची भी डाली हूँ आधा चम्मच, तो आप अपने हिसाब से मिर्ची डालेंगे जितना आपको तीखा चाहिए। अपने स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और हल्का सा इसमें नमक डाल देंगे कि अंदर से मिर्ची और नमक चला जाए। उसके बाद आप सारी सब्जियों को डालना है। सब्जी को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, क्योंकि सब्जी जब बेक होगा तो अपने आप ही वो पकेगा, तो ज़्यादा हमको नहीं करना है। दो तीन बार टर्न करें और उसमें भी नमक अच्छे से डालें ताकि एक एक सब्जी में नमक अच्छे से चला जाए। और बस ये सब्जी ज़्यादा नहीं पकाना है। काली मिर्च पाउडर मैं अच्छे से डाल रही हूँ, आप यहाँ पे चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं अगर आपके पास है तो, नहीं तो इतना से भी अच्छा बनेगा। कटा हुआ पनीर डाल दें, अगर आपको आलू पसंद है तो छोटे-छोटे आलू भी डाल सकते हैं, वो आपकी पसंद के ऊपर है, मगर ये सारी चीज़ें तो ज़रूर डालना है। थोड़ा सा यहाँ पे मैं टमाटर सॉस डाल रही हूँ, आप मेयोनीज़ भी डाल रहे हैं, मगर मैं हेल्दी तरीके से बना रही हूँ तो मेयोनीज़ को स्किप कर दी हूँ। आप अगर पसंद है तो थोड़ा सा डाल दें टेस्ट के लिए। गैस मेरा बंद है, टमाटर सॉस मैं उसी में मिक्स कर दे रही हूँ ताकि उसका टेस्ट अच्छा आए।
यहाँ पे टोको करके एक मेरे पास आ, मसाला है जिसमें बहुत सारे मसाले उसमें मिक्स किया हुआ है, सीजनिंग भी है और भी बहुत सारे आ, मसाले हैं जो काफ़ी अच्छा टेस्ट लेकर आता है, तो वो मैं डाल रही हूँ। अगर आपके पास नहीं है ये मसाला तो सीजनिंग डालें, पिज़्ज़ा सीजनिंग, और बस वही चिली फ्लेक्स और काली मिर्च ये सब डालते हुए मसाला को तैयार कर लें। उसके बाद ये देखिए आटा का अगर ये फर्मेंट हो गया है, देखिए अच्छे से एकदम जैसे भटूरा बनाते हैं ना वैसे ये फर्मेंट हो गया है और जैसे अब चाहेंगे वैसे ही रूप में बनकर तैयार हो जाएगा, बहुत easy हो जाता है। तो इस तरह से अगर आपका आटा फर्मेंट हो गया है तभी आप उसको एकदम अच्छे से मिक्स करना है, हाथ से पूरा अच्छे से मिक्स कर लें, चारों तरफ से उसको मिक्स कर लेना है। मिलाते हुए आपको जितना बड़ा साइज़ में चाहिए, पूरी के साइज़ में हमें लेना है, छोटे-छोटे आप पेड़ा बना के रख लें और बाकी एक्स्ट्रा जो है उसको आप डब्बे में ही डाल दें ताकि वो सूखे ना। तो दो तीन आप बनाएं और उसको बेलते जाएं। यहाँ पर मैं मेज़ कॉर्नफ्लोर ली हूँ, मेज़ का ही आता है, तो आटा नहीं, ये आता है थोड़ा सा दरदरा टाइप का, तो उसको आप डालकर बेलें। अगर आपके पास मक्का का आटा है उसको भी आप यूज कर सकते हैं, नॉर्मल आटा से भी बना सकते हैं, मगर डोमिनोज वाले मेज़ ही डालते हैं दोस्तों, तो उससे ना काफ़ी ऊपर से क्रिस्पी बनेगा और वही टेस्ट वही लुक आएगा। तो इस तरह से आपके पास है तो ज़रूर डालें, और नहीं तो मक्का का आटा है तो वो भी डाल सकते हैं, थोड़ा मोटे वाला। तो इस तरह से आप उसको बेलें और पानी किनारे से लगाना है, किनारे से पानी लगा के ट्रायंगल शेप में आपको पहले फोल्ड कर लेना है। तो इस तरह से आप फोल्ड कर लें अच्छे से एकदम, और नीचे से भी पानी लगाना है क्योंकि पानी यहाँ पर थोड़ा सा अच्छे से लगाना है ताकि ये एकदम अच्छे से चिपक जाए। और ये देखिए अब इसके बीच में आप पहले तो चीज़ डाल सकते हैं, चीज़ अपना श्रद्धा जितना मन करे उतना डालें, चीज़ से काफ़ी टेस्टी मतलब कि लगता है खाने में। और यहाँ पर मैं सिर्फ ऊपर से डालूँगी, वो भी थोड़ा-थोड़ा डालूँगी। अगर आप बच्चे के लिए बना रहे हैं तो चीज़ का यूज ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं देखिए थोड़ा-थोड़ा डाली हूँ चीज़, और पानी देखिए लगाते हुए तीनों तरफ उसको अच्छे से फोल्ड कर लेना है, एक दूसरे के ऊपर चिपका लेना है। देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, बहुत easy है बनाना। तीनों तरफ से आपको अच्छे से चिपका के बंद कर लेना है ताकि ये खुले ना, और एक बार पानी लग जाता है तो अच्छे से चिपक जाता है। तो फिर दोबारा मैं आप लोगों को बनाकर दिखा रही हूँ। उसी तरह से मेज़ का आटा जो भी है वो लेकर आपको अच्छे से बेल लेना है। बेलने के बाद आपको उसमें पानी लगाना है चारों तरफ से। अब इसे ट्रायंगल शेप में फोल्ड कर लेना है।
देखिए मैं दिखा रही हूँ, इस तरह से आपको चारों तरफ से फोल्ड कर लेना है। बहुत आसान है, बहुत जल्दी फटाफट बनता है। तो आप एक मतलब कि 10 मिनट में 10 ऐसे पिज़्ज़ा पार्सल बना के रख सकते हैं, फटाफट हो जाता है, कोई ज़्यादा दिक्कत है नहीं। तो जब भी खाने का मन हो, समोसा कचौड़ी छोड़े, आटा का ये पिज़्ज़ा पार्सल बनाएं और बस इंजॉय करें घर में। इस तरह से देखिए मैं सारा पैक कर लूँगी। पहले दो सेट करना है, उसी के ऊपर से ये तीनों पानी लगा के चिपका देना है। तो और जो चीज़ जो बाहर दिख रहा है उसको अंदर कर दे ताकि वो बाहर ना निकले। तो इस तरह से सारे मैंने तैयार कर लिया है और यहाँ पर मेल्टेड बटर ऊपर से लगाएं ताकि अच्छा कलर आए, देखने में मज़ा आए। क्योंकि डोमिनोज में ऊपर से बटर लगाते हैं तभी वो रेड रेड एकदम ब्राउन ब्राउन, ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से एकदम नरम बनता है। तो नरम बनने के लिए तो हम लोग एक्टिवेट कर ही दिए हैं आटा को और मिल्क पाउडर भी डाल दिए हैं। अब ऊपर से बटर लगाएंगे क्योंकि कलर भी वो ऐसा आएगा। अगर थोड़ा सा और स्पाइसी खाना है तो चिल्ली फ्लेक्स डाल दें, ब्लैक पेपर को क्रश करके डाल दें और बस थोड़ा सा उसको एकदम पैम्परिंग कर दें, अच्छा कर दें। अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो सीजनिंग करें। यहाँ पर मैं तीन चीज़ से बताऊंगी बनाना। ये है माइक्रो ओवन। माइक्रो ओवन में 180 डिग्री पे रखे 10 मिनट में ये बनकर रेडी हो जाता है। मैं बनाऊंगी ओवन में। ओवन में मैं प्री हीट करी हूँ थ्री थ्री एटी पे और इसको मैं 15 मिनट 20 मिनट में बनाकर रेडी कर दूँगी। और उसके बाद आप एक ऑप्शन और दे रहे हैं, कोई भी आप कढ़ाई ले लें, पुराना कढ़ाई, उसमें नमक डालें, स्टैंड रखें और प्लेट में फॉइल डालते हुए उस पर रखें और ढक दें। ढकने के बाद 30-35 मिनट में आप उसे सेक कर ऐसे ही निकाल सकते हैं। तो ये तीनों तरह से आप घर में इजी से बना सकते हैं। ओवन है तो ओवन में बनाएं, माइक्रो ओवन है माइक्रो ओवन में बनाएं। और जब बना के देखिए कितना रेड रेड कितना अच्छा लग रहा है, लग ही नहीं रहा है कि घर का बना हो, कितना क्रिस्पी। और मैं तोड़ के भी आप लोगों को दिखाऊंगी, बहुत ही टेस्टी है, बहुत गर्म है, मेरे से एकदम पकड़ा नहीं जा रहा है, इतना गर्म है। तो देखिए ये कितना अच्छा बना है और कलर भी बहुत ही सुंदर आया है, पक गया है और अंदर से सॉफ्ट ऊपर से क्रिस्पी, बहुत ही अमेजिंग टेस्ट। तो ये देखिए zingyparcel बनकर रेडी हो गया है। अब इसे सॉस के साथ इंजॉय करें और मैं तोड़ के दिखा रही हूँ, नीचे का कलर भी दिखा रही हूँ। और अब देखेंगे, ये देखिए कितना अच्छा है। मैं चीज़ कम कम डाली हूँ तो ये कम चीज़ आएगा, मगर कितना सॉफ्ट, कितना सुंदर। अगर इस तरह का वीडियो आप लोगों को पसंद आता है दोस्तों तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं नए वीडियो, तब तक के लिए बाय।